Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम परिमेय संख्या का घटाव करना सीखेंगे, तो इसीलिए वीडियो को अंत तक देखते रहें। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है तीन बटे ऋण दो ऋण ऋण आठ बटे पाँच। देखिए परिमेय संख्या का घटाव करने में एक विशेष ध्यान रखना होता है, जो हर है वो ऋणात्मक नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो देखिए तीन बटे ऋण दो है तो इसको ऋण, जो ऋण दो है उसको धनात्मक करते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं, देखिए तीन बटे ऋण दो है, अब अंश में और हर में ऋण का गुणा करते हैं, तो यहाँ पर ये तीन धन में है, ऋण का गुणा करेंगे तो ऋण तीन हो जाएगा, बटे यहाँ पर ऋण पहले से है, ऋण का गुणा करेंगे तो ऋण ऋण का धन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा ऋण तीन बटे दो, तो यहाँ पर हो जाएगा ऋण तीन बटे दो। अब देखिए यहाँ पर ऋण है और यहाँ भी ऋण है, तो ऋण ऋण का धन हो जाएगा आठ बटे पाँच। देखिए यहाँ पर दो है, यहाँ पर पाँच है, दोनों असमान हर है तो इनका एलसीएम ले लेंगे। तो देखिए दो और पाँच का एलसीएम कितना हो जाएगा, पाँच दूनी दस हो जाएगा। अब दस में दो से भाग देंगे, कितनी बार जाएगा, पाँच बार, उस पाँच का गुणा ऋण तीन से करेंगे तो पाँच तिया ऋण पंद्रह हो जाएगा। धन दस में पाँच से भाग देंगे, कितनी बार जाएगा, दो बार, और उस दो का गुणा इस आठ से करेंगे, कितना आएगा, सोलह। अब देखिए ऋण पंद्रह और धन सोलह दोनों को हल करेंगे तो सोलह में से पंद्रह घटाएंगे, कितना बचेगा, एक बटे दस, तो एक बटे दस हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है ऋण पाँच बटे चार ऋण पाँच बटे ऋण छः। तो देखिए यहाँ पर जो हर है वो ऋणात्मक है, तो इसको धनात्मक करते हैं। तो क्या करते हैं, यहाँ पर पाँच बटे ऋण छः है, अंश में और हर में ऋण का गुणा करेंगे तो पाँच धन में है तो ऋण धन का ऋण हो जाएगा, बटे ये ऋण है और ऋण का गुणा करेंगे तो ऋण ऋण का धन हो जाएगा, तो यह हो जाएगा ऋण पाँच बटे छः। आगे देखते हैं, यह हो गया ऋण पाँच बटे चार ऋण, ये हो जाएगा ऋण पाँच बटे छः हो जाएगा। ठीक है, आगे हल करते हैं। देखिए ऋण पाँच बटे चार, अब यहाँ पर ऋण है, यहाँ भी ऋण है, तो ऋण ऋण का धन हो जाएगा, धन पाँच बटे छः। अब देखिए दोनों के हर असमान है तो इनका एलसीएम ले लेते हैं। यहाँ पर चार और छः का दो से भाग देंगे, दो दूनी चार, दो तिया छः, फिर दो से देंगे, दो एकम दो, तीन में नहीं जाता, फिर तीन से देते हैं, एक में नहीं जाता, तीन एकम तीन। तो देखिए गुणनखंड क्या हुए, दो गुणा दो गुणा तीन, तीन दूनी छः, छः दूनी बारह।
तो देखिए इनका एलसीएम कितना आ गया, बारह। अब इस बारह में चार से भाग देंगे, कितनी बार जाएगा, तीन बार। उस तीन का गुणा इस पाँच से करेंगे तो तीन पाँचे पंद्रह, ऋण पंद्रह धन बारह में छः से भाग देंगे, कितनी बार जाएगा, दो बार, और उस दो का गुणा इस पाँच से करेंगे तो पाँच दूनी दस हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए ऋण पंद्रह बड़ी संख्या है तो इसमें से दस घटा देंगे तो कितना आएगा, ऋण पाँच बटे बारह। ठीक है, तो ऋण पाँच बटे बारह हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है तीन बटे ऋण चार ऋण ऋण पाँच बटे ऋण चार। तो देखिए यहाँ पर भी हर जो है वो ऋणात्मक है तो इसको धनात्मक करते हैं। तो देखिए हमारे पास है तीन बटे ऋण चार। अब देखिए अंश और हर में ऋण का गुणा करते हैं तो यहाँ पर तीन धन में है, ऋण का गुणा करेंगे तो ऋण धन का ऋण हो जाएगा बटे यहाँ पर ऋण पहले से है, फिर ऋण का गुणा करेंगे तो ऋण ऋण का धन हो जाएगा, तो यह हो जाएगा ऋण तीन बटे चार। और देखिए यहाँ पर ऋण चार भी ऋण में है तो यहाँ पर देखते हैं ऋण पाँच बटे ऋण चार है। ठीक है, तो देखिए अंश में और हर में ऋण है तो अंश के ऋण से हर के ऋण को काट देंगे तो यहाँ पर कितना बच जाएगा, ये हमारा पाँच बटे चार बचेगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर इसको लिख सकते हैं हम ऋण तीन बटे चार ऋण, इसको लिख सकते हैं पाँच बटे चार। ठीक है, यहाँ पर से अब देखिए आगे हल करते हैं तो ये हो जाएगा ऋण तीन बटे चार ऋण, ये हो जाएगा पाँच बटे चार। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर भी चार है, यहाँ पर भी चार है, तो दोनों के जो हर हैं समान है, तो इनका एलसीएम कितना आ जाएगा, यहाँ देखते हैं चार आ जाएगा। चार में चार से भाग देंगे, कितनी बार जाएगा, एक बार, उस एक का गुणा ऋण तीन से करेंगे तो कितना आएगा, ऋण तीन। यहाँ पर चार है, इस चार, चार में चार से भाग देंगे, कितनी बार जाएगा, एक बार, और उस एक का गुणा इस पाँच से करेंगे तो कितना आएगा, ऋण पाँच। ऋण पाँच, ऋण तीन और ऋण पाँच कितना हो जाएगा, ऋण आठ बटे चार। चार से आठ को काटेंगे, कितनी बार कटेगा, चार दूनी आठ, तो देखिए ऋण दो हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन बटन को दबा दें, जिससे आपको मेरे वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। धन्यवाद।